अस्सलाम अलेकुम वेल्कम टू मैं चैनल जाका बच्शीरी आज मैं आपके लिए एक बहुत ही डिलिशियत सी डाल की रेसिपी लेके आई हूं यह शाही माश की डाल है आई यह से बनाना शुरू करते हैं मैंने वन कप माश की डाल लिया है वन टेबल स्पून अदरक का पेस्ट वन टेबल स्पून लासन का पेस्ट एक मीडियम साइज का प्याज लिया है इसका भी मैंने पेस्ट बना लिया है एक मीडियम साइज का टमाटर इसे भी मैंने बारिक पेस्ट बना लिया है 1 teaspoon कश्मिरी लाल मिर्च, 1 teaspoon हल्दी पॉड़, 1 teaspoon गर्मसाला पॉड़, 1 teaspoon धन्य पॉड़, 1 teaspoon जीरा पॉड़, नमक टेस्ट की साब से लिए आप, कुछ खड़े मसाले हैं, एक टेस्पत्ता, एक दाल चीने का टुगड़ा, पाच लॉंग, 5 tablespoon मैंने घी लिया है, 2 tablespoon क्रीम, आप चाहे तो घर की मलाई भी ले सकते हैं, तो आप सहार अधनिया लिया है मैंने, लगबग 2 tablespoon के करीक, इसे बारिक काट लिया है, तीन हर इमेज, इसे भी मैंने काट लिया है बारिक, और एक इंच अद्रक का टुकड़ा है, इसे भी मैंने लंबे slices में काट लिया है, मैंने जुले पे पैन रख दिया है, सबसे पहले मैं इसमें गी डालूए, घी गर्म हो चुगा है, अब सारे क्रे मसाले, इसे हम एक मिनिट फ्राइए करेंगे, ताकि इसके अच्छी से खुल्पू आ दिया, अब हम इसमें प्यास का पेस्ट एट करेंगे, साथ ही अदर क्लासन का पेस्ट, यह भी हम आट कर देंगे, और इसे 2-3 मिनिट तक अच्छी तरह से भूनेंगे हम, ताकि इसका कच्छा पन निकल जाए, देखिए, 2-3 मिनिट यह भून चुके हैं, साथ ही मैं इसमें सारे सुखे मसाले भी हैट कर दूंगे, और इसे भी अच्छी तरह से 3-4 मिनिट भूनेंगे हम, चूले का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे, हाई फ्लेम पे मसाले हमारे जल जाएंगे, नमक भी मैंने साथ में ही याइट कर दिया है, देके मसाला हमारा भून चुका है, अब मैं इसमें टमटर का पेस्ट भी आड़ कर दूंगे, और इसे भी हम अच्छी तरह से पकाएंगे, साथ में मैं इसमें थोड़ा सा हरी मिर्ज भी आड़ कर दूंगी, हरी मिर्ज मैंने आधा ही डाला है, आधा हम बाद में यूज़ करेंगे, अच्छी तरह से भून लेंगे से, अच्छी तरह से भून चुका है, टमाटर भी अच्छी तरह से पक चुका है, अब हम इसमें दाल अट करेंगे, दाल को भी हमें तीन से चार मिनट तक, मेडियम फ्लियम पे अच्छी तरह से भूनना है, दाल को अच्छी तरह से भूनेंगे, फ्लिफ का इसमेल और कच्छा पन निकल जाएगा, और दाल बहुती टेस्टी बन के तयार होगा, अच्छी तरह से लगातार चलाते हुए भूनेंगे इसे, चुले का फ्लेम अभी मैंने हाई कर दिया है, इसका पानी ड्राई हो जाएगा, तो फिर इसे मेडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से हम भूनेंगे, देखे दाल हमारा भून चुका है अच्छी तरह से, इसमें से बहुत अच्छी से खुश्बू भी आ रही है, और दाल अच्छी से भून चुका है, अब हम इसमें पानी याड़ करेंगे, अच्छी तरह से मिला लेंगे, इसमें अच्छी तरह से मिला लेंगे, जब इसमें एक उबाल आ जाएगा, तूले का फ्लेम हम मेडियम तूलो कर देंगे, आईसे हम तब तक पकाएंगे, जब तक दाल हमारा अच्छी से गल नहीं जाता, हम एक बार दाल को चेक कर लेते हैं, इसका पानी ड्राई होने लगा है, अभी दाल हमारी अच्छी तरह से गली नहीं है, तो इसमें थोड़ा सा पानी हम और अट करेंगे, मैंने हाफ कप पानी और अट किया, और इसे हम तब तक पकाएंगे, यह पर दाल अच्छी तरह से जल नहीं जाता, मैं इस दाल को पैन में बना रही हूँ, यह कि दी में आज पर यह बनता है तो इसका टेस्ट जदा अच्छा होता है, आप चाहते इसे प्रेशर कुकर में भी बना सकते हैं, हम दाल को चिक कर लेते हैं, दाल अच्छी तरह सगल चुका है, अब मैं इसमें क्रीम अट करूंगी, थोड़ा सा क्रीम मैं बचा लूगी, अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे इसे, साथ में ही मैं इसमें अद्रग जो मैंने काट के रखाता वह अट करूंगी, थोड़ा साहरा धनीन, थोड़ी सी हरी मिर्च, यह भी मैं साथ में ही आट कर दूंगी, थोड़ा सा मैंने गार्निशिंग के लिए बचा लिया है, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे इसे, चूले का फ्लेम हम बिल्कुल लो रखेंगे, आज दो मिनिट तक इसे लो फ्लेम पे और पकाएंगे हम, देखें, दाल बिल्कुल रेडी है, बहुत ही मज़दा दाल बनके तयार हुई है, अब इसे जरू ट्राइ करें, अब हमें से डिशाओड करेंगे, अब इसे हम गार्निश कर लेते हैं, सबसे पहले हम क्रीम से गार्निशिंग करेंगे, इसकी, इसके बाद कटे हुए अधरत धनिया और हर इमेज जो हमने बचा के रखाता है, वह भी इसके उपर से हम डाल देंगे, बहुत ही मज़दात सी हमारी ये शाहि माश की डाल बनके तयार हुए है, आप इसे जरूर ट्राइ करें, और मेरी ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अपने कॉमेंट जरूर दें, और अगर आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताके मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, थैंक्यू, आपको मेरे नहीं को सुआ है करें,